क्या आपको भी पता नहीं चलता है इन कब आएगा, एट कब आएगा, ऑन कब आएगा, फोर और फ्रॉम में क्या डिफरेंस है, आफ्टर, बिहाइंड, बिफोर, आफ्टर, इन सब में क्या डिफरेंस है? तो गाइस वीडियो के एंड तक बने रहना, क्योंकि after doing a lot of research आज मैं आपके सामने इस प्रेपोजिशन नाम के चैप्टर का सबसे बेस्ट सॉल्यूशन लेके आया हूँ। So without wasting a time let's get started. So guys today we are here in English speaking course. आज के दिन हम बात करने वाले हैं एक चैप्टर की, जो चैप्टर चाहे बेसिक हो, बिगिनर्स हो या एडवांस लेवल पे सीख रहे हो, सबको प्रॉब्लम करता है, सबको you know trouble में डालता है। वो कौन सा चैप्टर है? तो उस चैप्टर का नाम है preposition. Now it is nothing but just a part of speech. तो गाइस इस प्रेपोजिशन में क्या आता है, किस तरह के वर्ड आते हैं, उन सबको हम डिटेल में आज सीखने वाले हैं। तो वीडियो को स्किप करके मत देखना, वीडियो को लास्ट तक देखना। और हाँ, अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है तो please guys like, share and subscribe our channel. So guys पहले हम समझने की कोशिश करेंगे इस प्रेपोजिशन नाम के चैप्टर यानी कि इसका कंसेप्ट क्या है, इसका कंसेप्ट कहता क्या है। तो बेसिकली गाइज आप ये समझो कि जब भी आप बात कर रहे हो किस चीज़ की, तो जब भी आप गाइज बात करते हो कहीं ना कहीं किस चीज़ की, आप दिशा की बात करते हो। दिशा का मतलब होता है डायरेक्शन। तो डायरेक्शन का मतलब क्या होता है? तो डायरेक्शन यानी हम हिंदी में कई बार बोलते हैं आगे पीछे ऊपर नीचे आजू बाजू, कई बार आपने देखा होगा आगे पीछे ऊपर नीचे आजू बाजू, ये सारे वर्ड्स। तो इसको ही गाइज english में एक नाम दिया गया है, उसको बोला गया है प्रेपोजिशन। यानी कि पोजीशन क्या है उस इंसान की, उस चीज़ वस्तु की पोजीशन क्या है, कहाँ पर है वो, आगे है, पीछे है, आजू में है, बाजू में है, ऊपर है या नीचे है। तो जिस पोजीशन में इस कैटेगरी को, इस कैटेगरी को क्या नाम दिया गया है, प्रेपोजिशन। तो इसमें कौन कौन से वर्ड आते हैं ये सब आपको पता है, कहीं ना कहीं आपने सुने होंगे स्कूल में, फ्रॉम, फॉर, बहुत सारे। तो गाइस प्रेपोजिशन में अगर मैं वर्ड आपको काउंट करने जाऊँ तो अराउंड फिफ्टी से भी बहुत ज़्यादा है। लेकिन भाई साहब मुझे आपको वो सब नहीं सिखाना है, मुझे आपको ये सिखाना है कि english स्पीकिंग में आप अपनी रेगुलर लाइफ में, प्रैक्टिकल लाइफ में कौन से और कितने यूज कर सकते हो। तो गाइस सिर्फ दस प्रेपोजिशन देने वाला हूं मैं आपको आज, सिर्फ दस वर्ड जो english स्पीकिंग में बहुत ज़्यादा बोले जाते हैं, उसी को आपको लर्न करना है और उसी के जरिए आप english बोलना शुरू करोगे। राइट गाइस? सो बिना सब बोलते हैं सब बाकी कचरा नहीं सिखाने वाला हूं मैं आपको। कचरा means unused, not that much used, most use topic सिखाने वाला हूं ताकि आपको कॉन्फिडेंस आ सके, ताकि आप यूज कर सको। राइट? सो गाइस इस प्रेपोजिशन का मतलब क्या होता है मैंने आपको बता दिया। अब बात ये आती है कि इसको यूज कैसे करना है। तो इसको यूज करने का जो मेथड है ना, वो क्रॉस मेथड है। क्या? लाइक दिस, क्रॉस करना है आपको। जैसे मुझे बोलना है स्कूल में, तो स्कूल में इसमें वर्ड कौन सा है जो जगह बता रहा है, तो मैं, मैं को english में क्या बोलेंगे, इन। तो स्कूल में जब लिखा है ना हिंदी में, तो मैं इसको english में रिवर्स करूंगा। मतलब कि अगर लिखा हुआ है मैंने, सॉरी गाइस, अगर मैंने लिखा हुआ है स्कूल में या क्लास में, तो इसको जब मैं लिखूंगा ना तो मैं का english आगे लिखूंगा और क्लास का पीछे लिखूंगा, तो इसका english बनेगा इन क्लास। आप में से कई लोग क्या करते हैं, क्लास इन लिखते हैं, नहीं वो गलत है, क्लास इन गलत है, आपको ये रिवर्स करना ही पड़ेगा। बैंक के सामने, तो सामने वाके english को आगे लाना पड़ेगा और बैंक को पीछे ले जाना पड़ेगा। स्कूल पर, पर को आगे लाना पड़ेगा english में, स्कूल को पीछे ले जाना पड़ेगा। मेरे लिए, तो लिए को आगे लाना पड़ेगा और मुझे पीछे ले जाना पड़ेगा। Right guys, so concept use करने का समझ में आ गया आपको किस तरह से preposition को यूज करना है।